Respected parents, dear students and all the rest of the viewers, Assalamu alaikum. Dear students, पिछले बार पिछली वीडियो में हमने आपके चैप्टर कंप्लीट कर लिया था। इस बार हम क्वेश्चन आंसर्स करने जा रहे हैं। आंसर इन ब्रीफ करने वाले हैं हम। आंसर इन ब्रीफ जो है इसका मतलब है कि छोटे छोटे आंसर देने क्वेश्चंस के। इसके चार ही क्वेश्चन से हम चारों की चारों करने वाले हैं। देखिए बेटा, पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है what had happened to Padmini. Padmini को क्या हुआ था? Padmini was badly hurt. Padmini को क्या हुआ था बेटा? उसे बुरी तरह से चोट लगी थी, जिसकी वजह से उसको स्टिचेस लगाने पड़े थे। उसको उसके ट्रंक पे स्टिचेस स्टिचेस लगाने पड़े थे, है ना। उसको बुरी तरह से चोट लगी थी। पद्मिनी वॉज बैडली हर्ट, ये इसका पहला आंसर है। Question number two, why was Padmini weak? Padmini कमज़ोर क्यों हुई थी? क्यों थी पद्मिनी कमज़ोर क्यों हुई थी? क्योंकि वो ना खाना ना कुछ खा पा रही थी, ना ही कुछ पी पा रही थी। उसे चोट लगी थी, इसीलिए वो खा भी नहीं पा रही थी, पी भी नहीं पा रही थी। Answer number two, because she was unable to eat और ड्रिंक प्रॉपरली। क्योंकि वो ठीक से कुछ खा पी नहीं पा रही थी, इसीलिए वो वीक हो गई, कमज़ोर हो गई। Question number three, why did Amma start to cry when she saw the gun? जब मनोज अंकल के हाथ में अम्मा ने गन देखा तो वो रोने क्यों लगी? क्यों रोने लगी थी वो हमने क्लियर कर दिया था पहले जब चैप्टर पढ़ा था। वो इसलिए रोने लगी क्योंकि उसको उनको लगा, अम्मा को लगा कि मनोज अंकल गन के साथ पद्मिनी को मार देंगे, इसीलिए वो रोने लगी थी। देखिए बेटा इसका answer, answer number three, because she thought Manoj uncle will kill Padmini. क्योंकि उन्होंने सोचा कि शायद पद्मिनी को मार देंगे। Answer number four, question number four, why should not we show animals that we are afraid? हमें जानवरों को ये क्यों नहीं दिखाना चाहिए कि हम डरे हुए हैं? अगर जैसे कोई जानवर हमें दिखता है और उसको देख के अगर हम डर जाते हैं तो ये चीज़ हमें उन्हें पता क्यों नहीं लगने देना चाहिए? क्योंकि इससे उनको लगता है कि हम उन्हें किसी तरह के हार्म पहुंचाएंगे, चोट पहुंचाएंगे या फिर किसी तरह के उन या फिर हम उन्हें मारेंगे, उन्हें खुद को डर लगता है, इसीलिए हमें उन्हें नहीं दिखाना चाहिए कि हम डरे हुए हैं।
Answer number four, because it makes them feel that we might harm them. क्योंकि इससे उनको महसूस होता है कि हम उन्हें डराए, हम उन्हें मा, मारेंगे या फिर हम उन्हें किसी तरह के चोट पहुंचाएंगे, इसीलिए हमें ये नहीं दिखाना चाहिए कि हम डरे हुए हैं।